नमस्कार दोस्तों में चल्मा आपका स्वागत है आज मैं बना रहे हूं मालकुए आए देखते हैं उसे कैसे बनाते हैं अब लिए हमाचे एक कटोरी गेहों का आटा मैंने चान के लिया है एक कटोरी बारी करके गुड मैंने एक बटल लिया है उसमें डालूंगी मैं दो गिलास पानी साधा नॉर्मल पानी अब मैं अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे गुड का पानी बनाना है हमको यह देखे मेरा गुड का पानी बन चुका है गुड बिलकुल ने दिखना चे यह अब मैं इसमें डालूंगी राटा थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे तीन चमस करके और इसको अच्छे से हिलाएंगे इसको अच्छे से गुड के पानी में मिक्स कर लेंगे अगर बेटर पतला हो गया हो तो उसमें आटा और एट कर सकते हैं अई मैं इसमें आदा कटरा और आटा एट करूंगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे आटे मैं गाटने आना चाहे अब इसको अच्छे से फेट लूँगी मैं अब आजब करते हैं यह देखें मेरा बटर बन चुका है यह मैंने कड़ाई रखी है आप कोई भी कड़ाई में बनाएं गया स्फास रहेगा उसमें तेल डालूंगी तलने के लिए तेल थो ज़्यादा लए क्योंकि डिफ्राय करना है माल पूए तेल को अच्छे से गरम करना है माल पूए मनाने के लिए मैंने ऐसा कर्ची यूज किया है ऐसे हमको हाथ फेल लेना है गोल करके डालना है अच्छे से इसको हमको कमसे हम दो तीर मिर्टा पकाना है जल्दी नहीं पल्टी मालना है यह रेखे साइड से गोल्डन ब्राउन हो चुका है अभी बैस को कर्ची लेके पल्टी मालोंगे अच्छे से इतना ही हमको साइड पकाना है अगर आप लोको मोटे मालकोए बनाने है तो पड़ाई थोड़ा गहरी वाली लीजिए आसी में और भी बनाऊंगी अभी थोड़े छोटे बनाऊंगी एक जगा पर डाल गीजिया बस आप लोग मालकोए के साइड अपने साथ से बना सकते हैं मेरे मालकोए बन चुके हैं बन गे हैं मेरे आटे के मालकोए आप लोग ये वीडियो को लाइक और शेयर करें जो पहली बार मेरे चैनल पर आये हैं सस्क्राइब करें झाल झाल झाल